income from salary आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आएगा 15 मार्क्स का, 15 नंबर का क्वेश्चन आएगा। इस चैप्टर के अंदर सेक्शन कितने हैं? 15 से लेके 17, और इस सेक्शन के अंदर भी काफी सारे इंक्लूड है। वैसे मेन सेक्शन सैलरी का है 15, 16 एंड 17, तीन सेक्शन है, लेकिन कहने का ये तीन है, इसके अंदर काफी सारे पार्ट हैं हमारे, बहुत सारे पार्ट हैं। तो सबसे पहले तो जो हमारे चैप्टर का नाम है सैलरी, सैलरी का मतलब क्या होता है ये देखते हैं। जब कभी भी आपका एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का रिलेशन होगा, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का मतलब क्या है, लॉ के अंदर सैलरी का वैसे मीनिंग डिफाइन नहीं है कि इसको सैलरी बोलेंगे, बस यहाँ पे एक जनरल डेफिनेशन है कि जब कभी भी एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का रिलेशन होगा और वहां से जो इनकम जनरेट होगा वो सैलरी होगा। जैसे मान लो ये फॉर एग्जांपल, और इसको दूसरे लैंग्वेज में, लॉ के लैंग्वेज में इसको मास्टर बोलेंगे एंड इसको सर्वेंट। अब ये सर्वेंट जो है वो यहां पे जॉब करता है, सपोज that यहां पे ये सर्वेंट क्या करता है, जॉब। बदले में मास्टर इसको टाइम टू टाइम इसको मंथली कुछ ना कुछ अमाउंट देता है, जो भी अमाउंट पेड करता है इसको, चाहे अमाउंट हो कमीशन, चाहे अमाउंट हो आपका बोनस, चाहे एनी इंसेंटिव हो, यहाँ पे कुछ भी हो हमारा, मतलब ये इसके पास काम करता है, बदले में ये इसको सैलरी देता है। तो जो भी इसको, चाहे हम जिसको हम बोलते हैं नॉर्मली सैलरी, तो जो इसको मिल रहा है, इसको जो भी पैसा मिल रहा है हम कॉल करेंगे कि इसके लिए तो ये इनकम है, क्योंकि मास्टर ने अपने सर्वेंट को जो भी दिया, चाहे आपका मॉनेटरी टर्म में दिया चाहे नॉन मॉनेटरी में। सपोज करो ये क्या करता है, इसको कमीशन बोनस सैलरी ना देके कोई सामान दे देता है हर बार, तो जो भी इसके पास रिसीव होगा, मान लो मिस्टर राम है ये सर्वेंट, जो भी इसके पास रिसीव्ड होगा वो इसके लिए इनकम होगा, और जो इनकम होगा वो under the head of salary के अंदर आ जाएगा। लेकिन इसके लिए क्या होगा, मास्टर के लिए क्या होगा, जो इसको पेमेंट करेगा, एक्सपेंस होगा इसके लिए। तो ये जब एक प्रॉफिट एंड लॉस बनाएगा अपना, तो यहाँ पे वो पी एंड एल के अंदर अपना सैलरी दिखाएगा खर्चे में। <coughs> तो बेसिकली सैलरी जो मेन फर्स्ट हेड है सैलरी में ना, गवर्नमेंट सैलरी किसको मिलता है, जो कि जॉब करते हैं। और नॉर्मली माना जाता है जो जॉब करते हैं उनका क्या होता है, कोई एक फिक्स इनकम होता है, उस हिसाब से उनका पूरा घर चलता है। ज्यादा भी सैलरी हो सकता है, कम भी। तो गवर्नमेंट जिसका सैलरी होता है उसको बहुत सारे बेनिफिट्स देता है। तो हर कोई इस हेड के अंदर आना चाहता है। इसके अंदर एग्जिम्पशन है, डिडक्शन है और बहुत सारे और भी बेनिफिट है। तो हर कोई चाहता है कि मेरी इनकम किसमें हो जाए, सैलरी में टैक्सेबल। अगर मेरा पीजीबीपी का इनकम है तब भी मैं चाहूँगा कि मेरी इनकम हो जाए सैलरी में टैक्सेबल, या फिर और कहीं की इनकम मैं चाहूँगा सैलरी में। तो गवर्नमेंट ने कुछ रूल बनाया हुआ है कि अगर मास्टर और सर्वेंट का रिलेशन एग्जिस्ट करेगा तभी बोलेंगे बीच का डिफरेंस क्या है हमारा सैलरी, अदरवाइज सैलरी नहीं माना जाएगा। जैसे कि सपोज करो, मैं एग्जांपल लेता हूं, MLA, member of legislative assembly, MLA कहां पे बैठते हैं, राज्यसभा में। जो राज्यसभा में बैठते हैं तो इनको सैलरी कौन देता है, गवर्नमेंट देता है, लेकिन गवर्नमेंट को ये खुद ही चलाते हैं। देखा जाए गवर्नमेंट को रन कौन करता है, ये एमएलए ही रन करते हैं। जैसे दिल्ली गवर्नमेंट है तो दिल्ली को कौन चला रहा होगा, दिल्ली का जो भी गवर्नमेंट है वो। ये वहाँ पे बैठते हैं जाके और बदले में इनको पेमेंट दिया जाता है सैलरी के तरीके से, कुछ पैसे हर महीने मिलता है, लेकिन इनका फिक्स नहीं होता, पाँच साल के बाद रिटायर होंगे तो मिलना बंद हो जाता है इनको जिस तरीके से। तो यहाँ पे बेसिकली गवर्नमेंट ना यहाँ पे मास्टर का रोल नहीं प्ले कर रहा। गवर्नमेंट थोड़ी बोलता है कि आप ये काम करो। मास्टर में तो क्या होता है, कोई ना कोई वहाँ पे सामने वाला जो मास्टर है वो सामने वाले को बताना चाहिए कि इस तरीके से काम करो, इस तरीके से काम करो, तो वो सामने वाला करेगा तो हम बोलेंगे जी आप तो मेरे क्या हो गए, सर्वेंट। लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट कभी एमएलए को नहीं बोलेगा, मैं दिल्ली सरकार की वो बात कर रहा हूँ कि अगर यहाँ पे कभी भी नहीं बोलेगा कि आप ऐसे करो, क्योंकि एमएलए गवर्नमेंट के हिसाब से रूल बदल देते हैं अपना। तो यहाँ पे इसको भी पैसे मिल रहा है, लेकिन ये सैलरी का पार्ट नहीं माना जाता, ये अदर सोर्स में चला जाता है। सेम ऐसे मान लो डायरेक्टर, अगर मान ले हम कंपनी का डायरेक्टर, कंपनी का जो भी डायरेक्टर होगा उसको वहाँ सैलरी दिया जाता है।
सैलरी देने के बाद हमेशा एक बोर्ड मीटिंग होता है हमारा, डायरेक्टर बोर्ड मीटिंग। जो भी डायरेक्टर बोर्ड मीटिंग होगा उसके अंदर डायरेक्टर की इच्छा है कि वो जाए या ना जाए। मैंने आपको मीटिंग में इनवाइट किया तो आपकी मर्जी, आप आओ चाहे मत आओ। और मीटिंग में बैठ के ये कोई काम नहीं करने वाला, बस अपना एक डिसीजन देने वाला है सिंपली। और जब कभी भी डायरेक्टर का बोर्ड मीटिंग होता है तो जब बोर्ड मीटिंग होगा तो जितने मेंबर, जैसे मैं आप सब मीटिंग में आए हो, आप सबको मैंने बुलाया, बुलाने के बाद हर, हर किसी को उसी टाइम पेमेंट दे दिया जाता है। क्यों पैसे मिले? सैलरी तो दे ही रहा हूं मैं आपको, वो इसलिए मिला क्योंकि वो जॉब के अलावा आपसे मैंने कुछ काम करवाया है और वो आपकी इच्छा है उस मीटिंग में जाओ या मत जाओ। तो ऐसे सिचुएशन में जो डायरेक्टर को मंथली मिल रहा है वो तो सैलरी है सर्वेंट और एम्प्लॉय, लेकिन जो वहां पे सिटिंग फी मिला है वो सैलरी का पार्ट नहीं है, वो अदर सोर्स में चला जाएगा उसका टैक्सेबल। सेम एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि अगर आपको पता हो कि हमारे एक यूनिवर्सिटी है, आपका क्वेश्चन पेपर जो डिजाइन करता है, अगर कोई केएमसी में पढ़ रहा है तो केएमसी कॉलेज वाले डिजाइन नहीं करते क्वेश्चन पेपर। अगर कोई गुरु गोविंद सिंह में पढ़ रहा है तो उसका गुरु गोविंद सिंह वाले डिजाइन नहीं करता। क्वेश्चन पेपर डिजाइन करने का काम है डीयू का। इस डीयू के अंडर सारे कॉलेज रजिस्टर्ड है एक तरीके से। जैसे इस डीयू के अंदर मान लो आप एसआरसीसी या फिर आप जीजीएस, ये सारे कॉलेज क्या है इस डीयू के अंडर रजिस्टर्ड है। यहां पे बहुत सारे लेक्चरार प्रोफेसर यहां पे होंगे। जो यहां पे प्रोफेसर होगा उसको सैलरी डीयू से नहीं मिलेगा, उसको सैलरी जीजीएस है तो जीजीएस के हैंड से मिलेगा, या फिर एसआरसी है तो एसआरसी के हैंड से मिलेगा। लेकिन तो इसके बीच में यानी ये जो कॉलेज है और ये पूरा का पूरा यूनिवर्सिटी है जो कि एक जिसने अपने अंदर सबको रजिस्टर्ड किया हुआ है, जैसे सीबीएसई। तो सीबीएसई क्या है हमारा? क्या जो आपके स्कूल में ट्वेल्थ स्टैंडर्ड्स में जो टीचर पढ़ाते थे, क्या सीबीएसई का पेपर वो आपके आपका अलग से पेपर डिजाइन करते थे? नहीं, पेपर तो सीबीएसई से बन के आता था, लेकिन उनको जो सैलरी है वो सीबीएसई नहीं देता, वो दिल्ली गवर्नमेंट देती है उनको सैलरी। तो उनको सैलरी कोई और दे रहा है स्कूल के हिसाब से, तो सेम ऐसे एसआरसी वाले इसको सैलरी देते हैं प्रोफेसर को फॉर एग्जांपल। तो इनके बीच में जो रिलेशन है ना वो सर्वेंट और मास्टर का है, मास्टर एंड सर्वेंट का बीच का रिलेशन है, तो सैलरी है। लेकिन डीयू वाले प्रोफेसर को अप्रोच करते हैं कि भाई मेरे पास काम ज्यादा है, कुछ क्वेश्चन पेपर आ गए, आप क्वेश्चन पेपर आंसर शीट भी चेक करिए आप, या हमारे लिए आप क्वेश्चन पेपर बनाइए। तो ये जो प्रोफेसर है वो तो एसआरसी में काम करता है, यहाँ पे तो करेगा नहीं।
तो ऐसे सिचुएशन में डीयू वाले क्या करेंगे, इससे अगर एग्री होता है ये कि मेरे क्वेश्चन पेपर को सेट कर दो या फिर मेरे लिए क्वेश्चन पेपर बना दो या फिर मेरे आंसर शीट को चेक करो, बदले में इसे फी मिलेगा और ये एज अ प्रोफेशनल फी है। बदले में इसको क्या मिलेगा, फी। और जो फी मिलेगा इसको, वो इसकी इच्छा है कि ये मना भी कर सकता है इसको, वो आपका अदर सोर्स में टैक्सेबल माना जाएगा एग्जामिनेशन फी, क्योंकि यहाँ पे ये इसका एम्प्लॉयर नहीं है, इसका एम्प्लॉयर कौन है, एसआरसी या फिर जीजीएस। तो इन सबको यहाँ से इसलिए हटा दिया गया क्योंकि होता क्या है, नॉर्मली सैलरी के अंदर बड़े सारे डिडक्शन है, तो अगर मैं अदर सोर्स में डालूँगा तो वो डिडक्शन ये नहीं ले पाएँगे, इसलिए क्योंकि हर इनकम जो भी अर्न करता है चाहता है कि सैलरी के अंदर ले आए और बहुत सारे बेनिफिट दें, क्योंकि सैलरी जो है वो लो कैटेगरी या मिड कैटेगरी पर्सन को मिलता है, तो गवर्नमेंट बोलते हैं अगर इनसे ज्यादा टैक्स लेंगे तो इनका तो वैसे इनकम कम होता है और, और हम टैक्स ले लेंगे तो इनको बड़ी दिक्कत होगी अपने जो भी है लाइफ को सर्वाइव करने में, इसलिए उनको बेनिफिट देते हैं, सोचते हैं कम से कम इससे टैक्स लिया जाए। तो हर कोई चाहता है कि भाई सैलरी वाले हेड में बहुत सारे बेनिफिट है तो हम अपनी इनकम कहाँ इनकॉर्पोरेट कर दें वहीं। लेकिन गवर्नमेंट ने सिंपल बोल दिया कि मास्टर और सर्वेंट का रिलेशन होगा तभी आपका सैलरी में टैक्सेबल होगा, अदरवाइज टैक्सेबल नहीं होगा। मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे सैलरी इनकम। तो सबसे पहले तो सैलरी जो जनरेट होगा एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का रिलेशन, और हम जो एम्प्लॉय इनकम कमाएगा उस इनकम की कैसे कैलकुलेशन करेंगे, क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेगा, वो सारे बेनिफिट्स देखेंगे हम। अगर इसको 50 लाख रुपए या 10 लाख रुपए मिल रहा है तो 10 लाख रुपए पे थोड़ी ना टैक्स दे देगा, इसको बड़े सारे बेनिफिट दिया जाएगा। गवर्नमेंट बोलता है कि भाई 10 लाख रुपए अगर आप साल के कमाते हो तो आपके जो है बहुत सारी प्रॉब्लम होगी, बहुत सारे खर्चे होंगे, तो आपको सब पे टैक्स नहीं देना, बेनिफिट देंगे, उसके बाद देना टैक्स। तो सबसे फर्स्ट रूल जो है, डेफिनेशन यहाँ पे सैलरी का कोई भी नहीं है। एक नॉर्मली लॉ में एक बोल दिया है कि यहाँ पे मास्टर सर्वेंट होना चाहिए, पेई और पेयर होना चाहिए। पेई कौन होता है? जो रिसीव करता है, और पेयर जो कि देगा। अब हम आगे बात करते हैं थोड़ा सा डिस्कस के सैलरी में हम क्या-क्या सीखेंगे। मैंने एक छोटा सा फॉर्मेट बनाया हुआ है, इसके अंदर मैंने मेन मेन हेडिंग डाल दी है सबके, एक मेन मेन हेडिंग। सबसे पहले जितने भी हेडिंग डाले हुए ना, ये सब हमें सीखना पड़ेगा वन बाय वन, और इसके अंदर भी पार्ट्स हैं काफी सारे। जैसे बेसिक, जब कभी भी आपको अगर पंद्रह हजार रुपए जो जॉब करते हैं पंद्रह हजार मिल रहा है या पच्चीस हजार मिल रहा है या चालीस हजार महीने का मिल रहा है, तो ये सब जोड़ करके मिलता है। वो, वो आपको बताते नहीं, आप तो सोचते हो बस सैलरी है। उस सैलरी स्लिप अगर के कोई डिमांड करेगा तो उनको पता चलेगा कि ये सारी चीजें क्या क्या चीजें होता है। बेसिक सैलरी, बेसिक सैलरी क्या होता है? बेसिक सैलरी आपका वो बेस सैलरी होता है जिसके ऊपर ये पूरे के पूरे डिपेंडेंट है।
एक ऐसा बेसिक जिसके ऊपर ये पूरा डिपेंडेंट है। जैसे मैं फॉर एग्जांपल लूं तो बेसिक सैलरी गवर्नमेंट एम्प्लॉय में जिनकी पांच हजार है तो उनका सैलरी पता है कितना हो जाएगा, साठ से सत्तर हजार रुपए हो जाएगा टोटल, उसी बेसिक सैलरी पे जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के। तो बेसिक सैलरी ना बहुत कम होता है। जैसे आपने देखा होगा ग्रेड फोर्टी सेवन हंड्रेड पे काम करता है, अगर जो गवर्नमेंट का है ग्रेड फोर्टी फोर हंड्रेड पे काम करता है, उस तरीके से। तो हमें तो सबसे पहले समझना पड़ेगा बेसिक सैलरी क्या होता है। बेसिक सैलरी होगा जो गवर्नमेंट एक नॉर्मल डिसाइड करेगा। इसके बाद डियरनेस अलाउंसेस। डियरनेस अलाउंसेस क्या होता है, टाइम टू टाइम पे महंगाई बढ़ता जाता है, तो महंगाई बढ़ता है, आपका एम्प्लॉयर हर बात का ख्याल रखेगा। सैलरी आपको तो लगता है बस सैलरी दे दिया, उसने सैलरी नहीं दिया, आपके पूरे पूरे परिवार का ख्याल रखेगा एम्प्लॉय। अब ये बेसिक सैलरी दे दिया उसने, बेसिक सैलरी आ गया मान लो चार हजार रुपए, उसके बाद महंगाई बढ़ रहा है तो वो ये बेसिक सैलरी ना बढ़ा के क्या बढ़ाएगा, डियरनेस अलाउंसेस। डियरनेस अलाउंसेस क्या होता है, हमारा महंगाई भत्ता। इसके मतलब क्या हो गया कि जैसे जैसे महंगाई बढ़ेगा आपका डीए बढ़ता जाएगा। मान लो आपका पांच हजार था और डीए आपका हंड्रेड परसेंट है बेसिक का, तो अगर मैंने आपको बोला कि ये पांच हजार है और डीए आपका हंड्रेड परसेंट है, तो इसका मतलब डीए भी कितना होगा, इट मींस आप रिसीव कर रहे हो दस हजार। आपने बोला सर सैलरी बढ़ा दो, बड़ी दिक्कत हो रही है, तो वो क्या करेगा, अगर बेसिक बढ़ाएगा तो सब बढ़ जाएगा, वो सिर्फ क्या बढ़ाएगा, अच्छा महंगाई बढ़ गई है डीए बढ़ा देगा, आपका डीए कर देगा डेढ़ सौ परसेंट, यानी साढ़े सात हजार रुपए। तो आपके हाथ में कितना मिलेगा, साढ़े बारह हजार। आप सोचोगे मेरे सैलरी बढ़ गई, सैलरी नहीं बढ़ा, सिर्फ सैलरी का एक कंपोनेंट बढ़ाया गया है। इसके बाद बोनस। बोनस क्या होता है, बोनस जनरली आपने देखा होगा दिल्ली के अंदर हर जगह अलग अलग कस्टमाइज, कस्टम होता है। दिल्ली के अंदर क्या कब दिया जाता है, दिवाली के टाइम पे, और कहीं कहीं पे दशहरे के टाइम पे दिया जाता है। तो बोनस क्या होता है, जितना आप बारह महीने काम करते हो वो तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके अलावा भी एम्प्लॉय दे देता है। जैसे बैंक वगैरह में है बारह महीने की सैलरी, एक महीने की सैलरी एक्स्ट्रा देते हैं, तो वो हो गया बोनस। वो भी किसका पार्ट है, हमारे सैलरी का। कमीशन, अब कमीशन भी दो तरीके के होते हैं। मान लो आप कहीं पे जॉब करते हो, मोबाइल फोन के सिम बेचते हो, तो वहां पे क्या होता है कि आप पचास सिम तो आपको बेचने ही बेचने हैं, उसके बाद जब आप इक्यावनवा सिम बेचोगे तो पांच सौ रुपए कमीशन। पचास सिम बेच दो पंद्रह हजार रुपए सैलरी, और इक्यावनवा सिम बेचोगे तो पांच सौ रुपए कमीशन। एक तो इस तरीके का हो गया। एक हो गया आप जितना सेल्स करोगे सेल्स पे पांच परसेंट कमीशन ले लो।
तो दो तरीके का कमीशन है, एक अमाउंट में डिसाइडेड है, एक परसेंटेज में। तो वो कमीशन कैसे होगा ये भी देखेंगे। हाउस रेंट अलाउंसेस, ये क्या होता है? अब एम्प्लॉयर ने आपको बेसिक सैलरी दिया है सिर्फ आपका खाने पीने के लिए, और ज्यादा कुछ नहीं दिया, सिर्फ खाने पीने के लिए। उसके बाद महँगाई बढ़ गया अगर खाने पीने के लिए, तो उसके लिए इंतजाम कर दिया। किस फॉर्म में इंतजाम कर दिया? डियरनेस अलाउंसेस। आपको खुशियाँ मनानी है, उसके लिए भी इंतजाम कर रखा है, बोनस। मेहनत करोगे तो एक्स्ट्रा चाहिए, उसके लिए इंतजाम है, कमीशन। इसके बाद रहने के लिए घर भी चाहिए, तो आपको हाउस रेंट अलाउंसेस दिया जाता है। आप कहीं भी रह सकते हो, जहाँ भी रहोगे आपका किराया आपको दे दिया जाएगा। आपको तो बस पचास हजार देता है, तो आप तो बोलते हो मुझे पचास हजार सैलरी मिल गया, लेकिन उस सैलरी में मालिक ने यह भी सोचकर वो पचास हजार दिया है, उसमें जुड़ा हुआ है कि आप कहीं किराए पे रहोगे तो उसका किराया। लेकिन कई बार क्या होता है, मालिक बोलता है कि आप किराए पे मत रहो, मैं अपना घर दे देता हूं, तो फिर वो ये नहीं देगा। हाउस रेंट बोलेगा कि ये तो मैं इसलिए दे रहा था क्योंकि मैं घर रहने के लिए नहीं देता था, लेकिन अगर मैं रहने के लिए घर दे रहा हूँ आपको, तो फिर मैं आपको ये नहीं दूँगा, जिसको बोलते हैं हाउस रेंट अलाउंसेस। तो इसके अंदर भी कंपोनेंट्स है, किस तरीके से निकाला जाएगा, ये कैलकुलेशन कैसे होगा और क्या-क्या डिडक्शन एग्जेम्पशन मिलेगा वो देखेंगे इसके अंदर हम। चलो रहने का इंतजाम कर दिया। अदर अलाउंसेस, अदर अलाउंसेस में आपके बच्चे अगर स्कूल पढ़ने जाते हैं तो उसको देना चाहिए, उसके फीस का भी इंतजाम करो, वो भी है इसके अंदर चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस। आपको दिल्ली से मुंबई भेज दिया जाता है, आने जाने का खर्चा होता है, ट्रैवलिंग अलाउंसेस भी है। आपको किसी ऐसे एरिया में भेज दिया जाता है जहाँ पे सरवाइव करना बहुत मुश्किल है, वो भी दिया जाएगा आपको सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस। जैसे जो परमानेंटली दिल्ली में रह रहा है उसे किसी ऐसे एरिया में भेज जाए जहाँ सरवाइव नहीं कर पाएगा, लेकिन उसको थोड़ा लालच देंगे, जी आप जा रहे हो ना, सैलरी बढ़ा रहे हैं आपकी, तो वो सैलरी नहीं बढ़ाते, वो सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस बढ़ाते हैं, क्योंकि आपको एक सिटी से दूसरे सिटी भेजा जा रहा है, क्योंकि अगर उसने ये बढ़ा दिया तो सब बढ़ जाएगा। वो सिर्फ इस अलाउंसेस का एक पार्ट बढ़ा देते हैं जिसको बोलते हैं सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस। चलो और भी क्या-क्या अलाउंसेस है। लंच नहीं लेके जाते, लंच भी प्रोवाइड, लंच आप बाहर करते हो तो फिर ये एम्प्लॉयर की जिम्मेदारी है। टिफिन अलाउंसेस, यानी आप खाना घर पे नहीं बना रहे, बाहर खा रहे हो, तो ये भी एम्प्लॉयर की जिम्मेदारी है जो कि दिया जाता है आपको टिफिन अलाउंसेस। न्यूज़पेपर पढ़ने के शौकीन हो, आपको न्यूज़पेपर के भी पैसे दिए जाएँगे, न्यूज़पेपर अलाउंसेस। यानी जो जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो सब एम्प्लॉयर देगा, वो सारा कवर्ड करेंगे अलाउंसेस। हाउस रेंट अलाउंसेस एक स्पेशल अलाउंस है, वैसे तो ये भी अलाउंस है, इसके ऊपर अलग से क्वेश्चन एग्जामिनर में आता, एग्जाम में आता है आपका। तो हाउस रेंट अलाउंसेस मैंने अलग कर दिया और अदर अलाउंसेस, इसके अंदर बहुत सारे अलाउंसेस है।
City compensatory allowances, hilly area allowances. आपका बच्चा आपके साथ नहीं रह रहा है, हॉस्टल में पढ़ाना चाहते हो तो हॉस्टल अलाउंसेस है आपका। तो हर चीज का इसमें प्रोविजन दिया हुआ है। लेकिन बच्चे को पढ़ाने के लिए सौ रुपए ही दिया जाता है बस, ज्यादा नहीं दिया जाता उनकी तरफ से। सौ रुपए तक स्कूल की फीस है। अब रिटायरमेंट बेनिफिट, अब रिटायरमेंट बेनिफिट भी आपके सैलरी का ही पार्ट है। रिटायरमेंट बेनिफिट का मतलब होता है कि जब आप रिटायर होते हो तो बड़े सारे पैसे मिलते हैं। क्या क्या, जैसे मिल गया सपोज करो आपको ग्रेजुएटी, क्या होता है ग्रेजुएटी नहीं होता वो भी देखेंगे। ग्रेजुएटी के बाद आपको क्या मिल जाता है, जितने दिन आपने छुट्टी नहीं ली होगी ना तो उन छुट्टियों का जोड़ कर पैसा मिल जाता है, जिसको हम बोलते हैं लीव एनकैशमेंट। सपोज करो गवर्नमेंट ने बोला साल में पाँच छुट्टी मिलेगी, आपने दस साल की नौकरी करी और एक भी छुट्टी नहीं ली, तो वो पाँच पाँच करके कितनी छुट्टी हो गई आपकी, पचास छुट्टी, और पचास छुट्टी आपको इकट्ठा मिल जाएगा, तो वो रिटायरमेंट बेनिफिट में आ जाएगा, जिसको बोलेंगे लीव एनकैशमेंट। सेम ऐसे आपको पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा, रिटायरमेंट के बाद पेंशन मिलेगा, तो उसको हम कवर करेंगे रिटायरमेंट बेनिफिट में। और भी बहुत सारी चीजें, प्रोविडेंट फंड भी है, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं, एक प्रोविडेंट फंड भी होगा, वो भी देखेंगे। परक्विजिट्स, सुख सुविधाएँ। परक्विजिट्स में आपको मालिक कुछ पैसे नहीं देगा, उसके बदले देगा। अच्छा, आप लैपटॉप चाहिए आपको घर के लिए, ऑफिस में प्रॉब्लम होता है आपको काम करने में, लैपटॉप दिया गया। अच्छा, आने में लेट हो रहे ऑफिस, कार देंगे। अच्छा, आपको ड्राइविंग नहीं आता, ड्राइविंग देंगे। ऑफिस में चाय पीना है, चाय पिलाएँगे। खाना खाना है, खाना खिलाया जाएगा। रहने के लिए घर है, घर दिया जाएगा। घर में मन नहीं लग रहा, टीवी भी लगा दिया जाएगा। यानी सारी सुविधाएँ वो परक्विजिट्स में है। अब ऑफिस के लिए अलग कार चाहिए, घर के लिए अलग कार चाहिए, वो भी है। बिजली का बिल भी एम्प्लॉयर बोलेगा मैं ही भर दूँगा, वो भी है। सर्वेंट चाहिए, वो भी मिलेगा। कुक चाहिए, आपको खाना बनाना नहीं आता, वो भी देंगे। यानी जितनी भी सुविधाएँ, मतलब आपको पैसे नहीं दिया जाएगा, उसके अलावा आपको सामने वो चीज आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, वो आ जाएगा परक्विजिट्स में। और अलाउंसेस में क्या होगा, पैसे दे दिया जाए। जैसे आपके बच्चे को स्कूल है, आपके बच्चे के स्कूल पढ़ता है, एम्प्लॉयर बोलता है मेरी सर दर्द नहीं है, पाँच सौ रुपए ले लो अपने बच्चे का और जाओ यहाँ से, वो अलाउंसेस है। उसके बाद बोलता है आपका बच्चा पढ़ता है, मेरा भी एक स्कूल है, मेरे स्कूल में पढ़ाओ आप अपने बच्चे को, तो वो परक्विजिट्स है। यानी आपको कैश में दे देगा तो अलाउंसेस में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन हम आपको फैसिलिटी दे देंगे तो परक्विजिट्स। तो सोचो कितने एम्प्लॉय कितने सुख सुविधा लेते होंगे जो हम सारा का सारा कवर्ड करेंगे इसमें। तो अगर 50 है तो 50 के 50 कवर्ड होंगे। ये लिखा तो सिर्फ मैंने परक्विजिट्स है, लेकिन अगर इसमें 50 फैसिलिटी है तो पूरे 50 के 50 लेंगे हम फैसिलिटी। और हर फैसिलिटी में एग्जम्पशन भी आएगा कि खाना खाओगे तो 50 रुपए तक की छूट, बाकी टैक्सेबल होगा, इस तरीके से।
एम्प्लॉयमेंट टैक्स, आप लंच करके फिर पार्क वगैरह में घूमना चाहते हो, लंच करते हो, पंद्रह मिनट में लंच कर लिया, फिर बाहर घूमोगे, इधर घूमोगे, सड़कों पे घूमोगे, उसको भी थोड़ा अच्छा बनाया जाए तो कंपनी गवर्नमेंट को कहता है भाई यहाँ का पार्क वार्क अच्छा बनाओ, हमारे एम्प्लॉय यहाँ पे आके बैठते हैं, उसके लिए भी आपको बेनिफिट दिया जाएगा, एम्प्लॉयमेंट टैक्स दिया जाएगा। इसके बाद सब मिला के ये सैलरी होगा, लेस कर देंगे हम एंटरटेनमेंट अलाउंसेस और एम्प्लॉयमेंट टैक्स, ये डिडक्शन है। एंटरटेनमेंट अलाउंसेस यहाँ मूवी नहीं दिखाया जाएगा, यहाँ पे ये होगा आपका कि कोई भी एम्प्लॉयर आता है और एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय क्या करता है, जैसे ही आजकल के टाइम पे तो मैंने देखा है, जैसे ही कहीं अच्छे से शोरूम में जाओ और आप अच्छा सामान खरीदने वाले हो, वो तो सबसे पहले बिठाएँगे और आपकी पूरी फैमिली के बारे में पूछेंगे, आपको लगेगा बड़ा अच्छा ये है। इसके बाद क्या, पहले खाना खा लो फिर आगे काम स्टार्ट होगा। तो उस केस में मालिक अपने एम्प्लॉय को पैसे दे देता है, ये ले पचास हजार, कोई आएगा तो उसकी खातिरदारी में कमी नहीं करना, अगर कोई अच्छा कस्टमर है तो हॉस्पिटैलिटी का खर्चा वो होता है एंटरटेनमेंट अलाउंसेस, अपना नहीं सामने वाले का एंटरटेनमेंट करना है इसमें। तो एंटरटेनमेंट अलाउंसेस, एम्प्लॉयमेंट टैक्स, इन सबको जोड़ते जाएँगे जोड़ते जाएँगे, लास्ट में यहाँ तक ग्रॉस टोटल सैलरी और ये आ जाएगा नेट सैलरी। तो हम नेक्स्ट क्लास से हम बेसिक डियरनेस अलाउंसेस हर किसी पे पॉइंट वाइज पॉइंट लिखना चालू करेंगे। तो अभी तो मैंने बस इंट्रो दिया है कि भाई सैलरी है क्या, क्या क्या सीखेंगे।